Welcome to BB news. Bollywood industry में शादियों का सीजन चल रहा है। हाल ही में राजकुमार राव और पत्रलेखा ने अपनी जिंदगी की नई शुरुआत की और अब सबकी नजरें कैटरीना कैफ और विकी कौशल की शादी पर टिकी हुई है, जो दिसंबर के दूसरे हफ्ते में होगी। लेकिन अब खबर आ रही है कि आमिर भी तीसरी शादी करने वाले हैं। पिछले दिनों aamir khan ने अचानक अपनी पत्नी किरण राव से तलाक ले लिया था। उस दौरान दोनों ने एक स्टेटमेंट जारी कर कहा था कि अब हम दोनों पति पत्नी नहीं हैं, बल्कि हम को पेरेंट्स और एक दूसरे के परिवार के तौर पर होंगे। aamir khan और किरण राव के इस स्टेटमेंट ने लोगों को हैरानी में डाल दिया था। वहीं अब सोशल मीडिया पर ऐसी चर्चा हो रही है कि aamir khan तीसरी शादी करने की प्लानिंग में है और अभिनेता जल्द ही तीसरी शादी के बंधन में बंधते हुए नजर आएंगे। दावा किया जा रहा है कि aamir khan शादी का ऐलान अपनी अपकमिंग फिल्म लाल सिंह चड्ढा की रिलीज के बाद करेंगे। यह फिल्म अगले साल अप्रैल में रिलीज होगी। इसी वजह से माना जा रहा है कि आमिर अगले साल अप्रैल में अपनी शादी की जानकारी फैंस को दे सकते हैं। इतना ही नहीं, गॉसिप की माने तो aamir khan अपने किसी को स्टार के साथ शादी के बंधन में बंधेंगे। हालांकि इस खबर की पुष्टि अभी नहीं हुई है। aamir khan और किरण राव के अचानक हुए तलाक के बाद सोशल मीडिया पर अभिनेत्री fatima sana shaikh काफी ट्रोल हुई थी। फातिमा aamir khan के साथ फिल्म दंगल और ठग्स ऑफ हिंदुस्तान में नजर आई थी। ऐसी अफवाह उड़ी थी कि aamir khan और fatima sana shaikh रिश्ते में हैं। हालांकि धीरे धीरे ये अफवाह शांत हो गई। aamir khan अब तक दो शादियां कर चुके हैं। अभिनेता ने पहली शादी साल 1987 में रीना दत्ता के साथ की थी। दोनों ने 2002 में तलाक ले लिया था। इसके बाद aamir khan ने किरण राव का हाथ थामा, लेकिन दोनों का रिश्ता भी ज्यादा लंबा नहीं चल पाया। aamir khan के 3 बच्चे हैं, जिनका नाम इरा खान, जुनैद खान और आजाद राव खान है। इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.